तो वंस अगेन मैं फिर से आ गया एक न्यू वीडियो लेकर और इस वीडियो में मैं बात करूंगा Deadpool and Wolverine movie के बारे में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आप लोगों को मैंने बताया था कि रूमर ये है कि हल्क अपीयर होगा Deadpool 3 मूवी में। तो अभी सूत्रों के अनुसार ये पता चला है कि हल्क अपीयर होगा Deadpool and Wolverine movie में सिर्फ कुछ सेकंड्स के लिए। हम पकड़ सकते हैं फाइव टू टेन सेकेंड्स। हमें सीन क्या दिखाई देगा वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो Deadpool देखेगा एक वुल्वरिन के वेरिएंट के क्लॉस को, यानी कि वो जो हाथ से तीनों निकलता है खंजर, उसको देखेगा। वहाँ पे हमें रिफ्लेक्शन दिखाई देगा हल्क के फेस का। और जो दूसरा सीन होगा वो होगा हल्क के shoulder का, जब वो पुश करेगा Deadpool को। तो इस तरीके का वो सीन होगा जो कि मुझे सूत्रों के अनुसार पता चला है। अब let's see कि मूवी में एक्चुअल में क्या होता है, क्योंकि ये तो मैंने देखा नहीं है, ये मुझे पता चला है, वो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। और इसी के साथ अब बात करते हैं क्रिस इवांस के बारे में। तो आप लोगों को पता ही होगा कि रूमर्स चल रहे थे कि क्रिस इवांस अपीयर होंगे as Human Torch Deadpool 3 movie में। तो यह सूत्रों के अनुसार यही पता चला है कि क्रिस इवांस सचमुच में है Deadpool 3 मूवी में और वो रोल प्ले करने वाले हैं ह्यूमन टॉर्च का। अब कितना बड़ा रोल होने वाला है उनका वो तो नहीं पता चला है, बट यस ये कंफर्म हो गया है, यानी कि सूत्रों के अनुसार कंफर्म हो गया है कि वो डेफिनेटली हमें दिखाई देंगे। और अब मैंने बात की है दो Avengers के टीम मेंबर की, तो अब बात करते हैं Avengers मूवी के बारे में। तो रिसेंटली इंटरव्यू के दौरान पूछा गया था रियान रेनॉल्ड्स और शॉन लेवी और ह्यू जैकमैन को कि क्या Deadpool and Wolverine MCU में ज्वाइन करेंगे Avengers की टीम को, यानी कि नेक्स्ट Avengers की जो मूवी आएगी Avengers 5, Avengers रेड वॉर्स, उसमें अपीयर होंगे। तो रियान रेनॉल्ड्स ने रिप्लाई ये दिया, I don't know, ये वी विल सी ये। और ह्यू जैकमैन ने भी कुछ सही से आंसर नहीं दिया। उन्होंने कहा कि हमारा पहला मेजर इंटरव्यू है तो मुझे पता नहीं है कि किस तरीके से इंटरव्यू देना है, उन्होंने ये कहा है। अब उनकी बातों से तो ये लग रहा है कि वो डेफिनेटली अपीयर होंगे आने वाली Avengers मूवी में, यानी कि Avengers सीक्रेट वॉर्स में होंगे। मुझे नहीं लगता है पर्सनली कि Avengers 5 में ये दोनों अपीयर होंगे। तो लेट्स से आगे क्या होता है। वैसे तो हम सबको पता है कि ये लोग अपीयर हो गए Avengers की मूवी में। ये इंटरव्यू में उन्हें क्वेश्चन पूछा गया था, वो लोग बता नहीं सकते, तो बस ये ड्रामा था। तो आई होप कि आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। तो इस वीडियो को लाइक करो और कोई न्यू बंदा है बंदी वो चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब करो। तो मैं मिलता हूँ वैसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन चैनल को शेयर करो।